तो आज जो प्रॉब्लम लेके आए हैं, आप देख रहे हैं यहाँ पर ये जो एलईडी का जो होल्डिंग करने वाला जो टांगे है ये टूट गया है। ये कभी ना कभी आपके साथ भी ऐसा हुआ है। तो आप क्या करते हैं, एलईडी लैम्प और बल्ब को फेंक देते हैं, लेकिन आज के बाद आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेंगे घर में बैठ के ही, सिर्फ और सिर्फ एक आयरन के मदद से। कैसे हम इसको फिक्स करते हैं आप देखिए। बहुत अच्छी तरह से इसको खोल लेंगे और एक पुराना वाला एलईडी लैम्प का जो होल्डर है उसको आपको लेना है। और दोस्तों जो लोग इलेक्ट्रॉनिक्स का काम करते हैं वो लोग जानते हैं अभी सोल्डर का क्या दाम है, इसीलिए सोल्डर जो है हमको बचा कर कम करना है। तो इसीलिए यहाँ पर देखिए हम यहाँ से सोल्डर को निकाल लेंगे और फिर से इसको काम पे लाएंगे। तो इसके अंदर दो रेजिस्टेंस लगा हुआ है, इसको निकाल लेंगे। ये देखिए, ये रेजिस्टेंस को अच्छी तरह से निकाल लेना है आपको। और ये जो दो वायर है इसको छील के इसके साथ देखिए अच्छी तरह से दो वायर को यहाँ पर सोल्डिंग करना है। अभी हमने एक वायर ले लिया है और इसको अच्छी तरह से सोल्डिंग करेंगे। और इसके बाद यहाँ पर हमने हीटिंग पाइप लेंगे, छोटा-छोटा दो टुकड़ा कट करेंगे और इस वायर के अंदर डाल देंगे। आप वीडियो को स्किप करके मत देखिए, छोटा वीडियो है। ये देखिए अच्छी तरह से इसको यहाँ पर टाइट कर दीजिए और इसके बीच में से कट कर दीजिएगा। अब इसको छील के सोल्डिंग कर देंगे अच्छी तरह से। ये देखिए हमारा सोल्डिंग भी हो गया। अभी होल्डर को इसके साथ एकदम टाइट करके फिक्स कर देना है आपको, और एकदम टाइट करके फिक्स करना है क्योंकि ये बड़ा वाला लैम्प है। इस, इस होल्डर के ऊपर ही पूरा का पूरा लैम्प का जो वेट है पड़ेगा, तो इसको अच्छी तरह से फिक्स करना है। यहाँ पर आपको फेविक्विक ज़रूर डालना है, नहीं तो ये निकल जाएगा। तो यहाँ पर रेजिस्टेंस, दो रेजिस्टेंस को सोल्डिंग कर देंगे बोर्ड के साथ। आप बहुत आसानी से एक सोल्डरिंग आयरन के मदद से आप काम कर सकते हैं। ये देखिए हमारा होल्डर फिक्स हो गया। अभी देख सकते हैं ये एलईडी बन गया है।
Hello friends, कैसा लगा आज का वीडियो? उम्मीद करते हैं आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। जो लोग नए हैं फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और सबके साथ शेयर कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं और एक नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए।